आदाब, नमस्कार, सुप्रभात। मैं हूं नसीर कुरैशी, आप देख रहे हैं satyam news web TV. आइए नजर डालते हैं आज रविवार को bhadohi जिले की फटाफट खबरों पर। bhadohi शहर से सटे सर्रोई गांव की अमन पसंद जनता ने एक बार फिर मिसाल कायम की है। असामाजिक तत्वों के मंसूबों पर सर्रोही की अमन पसंद जनता ने पानी फेर दिया है। आपको बता दें कि सर्रोही ईदगाह के सामने एक मजार को बीती रात किसी विक्षिप्त या शरारती तत्व ने क्षतिग्रस्त करते हुए गांव की फिजा बिगाड़ने की साजिश की। सुबह जब लोगों की आंख खुली तो देखा कि मजार की कुछ हिस्से क्षतिग्रस्त थे। मजार पर बिछी चटाई एक कोने में रखी हुई थी। मजार को क्षतिग्रस्त करने के बाद ईंट को कायदे से चार दीवारी पर रख दिया गया था तथा दूसरी तरफ साफ सफाई कर दी गई थी। गांव में जानकारी होते ही हड़कंप मच गया। मजार क्षतिग्रस्त होने की सूचना पर शहर कोतवाल तुरंत सक्रिय हो गए। मैं फोर्स मौके पर पहुंचे। एसडीएम भदोही ने भी मौके का जायजा लिया। सपा जिलाध्यक्ष विकास यादव व राकेश उर्फ पप्पू तिवारी, सर्रोही व दुलमदासपुर प्रधान प्रतिनिधि सहित गांव की संभ्रांत जनता मौके पर पहुंच गई। आनन फानन में शहर कोतवाल सदानंद सिंह ने ग्रामीणों के सहयोग से क्षतिग्रस्त मजार को बनवाने के लिए ईंट बालू गिरवा दिया। मामला क्षेत्र में चर्चा का विषय बन गया। हालांकि पुलिस ने पूरे मामले को संभाल लिया और सर्रोही की अमन पसंद जनता ने एक बार फिर आपसी भाईचारे की मिसाल पेश की है। व्हाट्सएप से प्रेम ऐसा परवान चढ़ा कि आशिक अपने नाबालिग प्रेमिका को लेकर फुर्र हो गया। कहते हैं इश्क नचाए जिसको यार, फिर वो नाचे बीच बाजार। ऐसा ही कुछ दिलफेक मामला आया है चौरी थाना क्षेत्र के एक गांव से, जहां चंदन कन्नौजिया नामक एक आशिक का एक दूसरे जात की मासूका से आंखें चार हो गई। व्हाट्सएप से प्रेम परवान चढ़ा, दोनों मोबाइल पर ही ईलू ईलू करते रहे। इसी बीच मौका पाकर दोनों घर से फरार हो गए। अब इस मामले में युवती के परिजनों ने चौरी थाने में तहरीर देते हुए आशिक चंदन कन्नौजिया के खिलाफ अलग अलग धाराओं में मुकदमा दर्ज कराया है। आरोप है कि चंदन कन्नौजिया युवती को बहला फुसलाकर भगा ले गया। उधर चौरी पुलिस का कहना है कि अगर जांच में युवती नाबालिग मिली तो आशिक चंदन कन्नौजिया के खिलाफ पॉक्सो एक्ट के तहत कार्रवाई की जा सकती है। जमीनी विवाद को लेकर सुरियावां थाना क्षेत्र के चौगुना गांव में दो पक्षों में जमकर लाठियां चटकी हैं। दोनों तरफ से तेरह लोग घायल हुए हैं, जिसमें चार को गंभीर चोटें आने पर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सुरियावां से वाराणसी ट्रामा सेंटर के लिए रेफर कर दिया गया है। मारपीट से गांव में अफरा तफरी फैल गई। यह विवाद अजय त्रिपाठी व राम सागर त्रिपाठी के बीच मकान निर्माण को लेकर हुआ है। एक पक्ष मकान के निर्माण के लिए नींव की खुदाई करा रहा था, तभी दूसरे पक्ष ने इसका विरोध किया। इसी बात को लेकर दोनों पक्षों के बीच जमकर मारपीट हुई है। एक पक्ष से छह तथा दूसरे पक्ष से सात लोगों को चोटें आई हैं, जिसमें चार लोगों को वाराणसी ट्रामा सेंटर के लिए रेफर कर दिया गया है। दोनों पक्षों ने सुरियावां में तहरीर देते हुए मुकदमा दर्ज कराया है। कृषि कानूनों के विरोध में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देश पर शनिवार को समाजवादी पार्टी के जिला उपाध्यक्ष हसनैन अंसारी के नेतृत्व में सपाइयों ने साइकिल यात्रा निकाली है। साइकिल जुलूस भदोही शहर के हिम्मतपुर बकुचिया से होते हुए गंगापुर पकरी फूलन देवी तिराहा जलालपुर छेड़ी वीर कुशियरा पहुंचा और सिविल लाइन पर पहुंचकर समाप्त हो गया। इस मौके पर सपा नेता हसनैन अंसारी ने कहा कि किसानों के हक में इसी तरह समाजवादी पार्टी लड़ाई लड़ती रहेगी। साइकिल यात्रा में दीप नारायण भारती, उमाशंकर पटेल आदि सपा कार्यकर्ता मौजूद रहे। भदोही कोतवाली पुलिस ने नकली सीमेंट बरामद कर यह साबित कर दिया है कि भदोही में बड़े पैमाने पर नकली सीमेंट का कारोबार फल फूल रहा है। पुलिस ने छोटी मछली को तो पकड़ लिया, लेकिन बड़ी मछलियों तक पुलिस के हाथ नहीं पहुंचे हैं। आखिर इस अवैध व नकली सीमेंट के कारोबार का भदोही में संरक्षणदाता कौन है? अगर पुलिस व खुफिया विभाग इस पूरे मामले की तहकीकात करे तो सूत्र बताते हैं कि कई सफेदपोश इस गोरख धंधे में लिप्त पाए जा सकते हैं। सूत्र तो यहां तक बताते हैं कि सरकारी निर्माण कार्यों में बड़े पैमाने पर ऐसे ही नकली सीमेंटों का इस्तेमाल किया जाता है और इस पूरे काले कारोबार में कुछ सफेदपोश शामिल हैं। आपको बता दें कि भदोही जिला सीमा स्थित धौरारा पुलिस चौकी व रामपुर थाने के मध्य सिधवन गांव में बड़े पैमाने पर नकली सीमेंट का कारोबार फल फूल रहा है। रात के अंधेरों में धौरारा पुलिस चौकी से इन नकली सीमेंट के ट्रक पास हो रहे हैं। चौरी थाना इलाके के सरबत खानी गांव में एक विवाहिता की संदिग्ध हाल में मौत हो गई है। विवाहिता के मैके वालों ने ससुरालियों पर बेटी को प्रताड़ित करने का आरोप लगाते हुए पति सहित अन्य के खिलाफ चौरी थाने में तहरीर दी है। बताया जाता है कि सरबत खानी गांव निवासी अनिल बिंद नामक व्यक्ति से औराई इलाके के बाबू सराय निवासी अशोक बिंद की पुत्री गुड़िया के संग कुछ समय पूर्व विवाह हुआ था। विवाहिता के पिता का आरोप है कि उसके दामाद से किसी का अवैध संबंध है, जिसको लेकर उसका दामाद बेटी को प्रताड़ित करता था। साथ ही बराबर बेटी के ससुरालियों द्वारा तरह तरह की मांग की जाती थी। मांग पूरी न होने पर बेटी को ससुरालियों ने मौत की नींद सुला दी है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और जांच पड़ताल में जुट गई है। धनतुलसी डेंगुरपुर पीपा पुल का संचालन ठप करते हुए ग्रामीणों ने चक्का जाम कर दिया। युवा शक्ति के राष्ट्रीय अध्यक्ष पवन तिवारी के नेतृत्व में पहुंचे बड़ी संख्या में कोनिया क्षेत्र के लोगों ने पीपा पुल का संचालन ठप कर दिया। कहा कि पीपा पुल जर्जर हालत में है। साथ ही कहा कि पीपा पुल के दोनों तरफ बैरियर की व्यवस्था होती है, लेकिन बैरियर पर कोई भी कर्मी नहीं है, जिससे दोनों तरफ से वाहन एक साथ आ जाने से पीपा पुल के बीचों बीच वाहन फंस जाते हैं, जिससे लोगों को मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। ठेकेदार व लोक निर्माण विभाग की लापरवाही को लेकर आक्रोशित ग्रामीणों ने पीपा पुल के संचालन को ठप कर दिया, जहां मौके पर पहुंची पुलिस ने किसी तरह समझा बुझाकर पीपा पुल के संचालन को शुरू कराया है।
फर्जी अभिलेखों के सहारे नौकरी करने वाले दो शिक्षकों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराया गया है। साथ ही चार के अभिलेखों को संदिग्ध मानते हुए विभाग ने नोटिस देते हुए जवाब मांगा है। आपको बता दें कि परिषदीय स्कूलों में तैनात शिक्षकों के समस्त विवरण मानव संपदा पोर्टल पर ऑनलाइन अपलोड करने के बाद अब ऐसे शिक्षकों की भेद खुल रही है। जिन शिक्षकों के अभिलेख संदिग्ध हैं, ऐसे शिक्षकों के वेतन पर रोक लगा दी गई है। जिन दो शिक्षकों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है, उसमें डीघ ब्लॉक क्षेत्र के प्राथमिक विद्यालय फुलवरिया के अरुण कुमार व प्राथमिक विद्यालय कलिंजर के अखिलेश चंद्र बिंद शामिल हैं। इसी तरह चार अन्य शिक्षकों का अभिलेख संदिग्ध मानते हुए उन्हें नोटिस दी गई है। दो शिक्षकों के खिलाफ एफआईआर व चार को नोटिस मिलने से शिक्षा विभाग में हड़कंप मच गया है। मुख्य विकास अधिकारी भानु प्रताप सिंह ने सुरियावा विकासखंड कार्यालय का शनिवार को निरीक्षण किया है। निरीक्षण के दौरान कई कर्मचारी नदारत मिले हैं। साथ ही कई खामियों को देख सीडीओ ने कार्यालय के कर्मचारियों को जमकर फटकार लगाई है। उपस्थिति रजिस्टर जांच में पांच कर्मचारी नदारत मिले हैं, जिसमें ग्राम पंचायत अधिकारी Omkar ji Shrestha, Rekha Maurya, JERS Ajay Bharti, TA Dharmendra Kumar व सुभाष चंद्र अनुपस्थित रहे हैं। साथ ही निरीक्षण में ग्राम सभा में कराए गए विकास कार्य अधूरे पाए गए हैं। अधूरे कार्य देख सीडीओ ने जिम्मेदारों को जमकर फटकारा है। इसी तरह महुआपुर ग्राम सभा में बनवाए गए सामुदायिक शौचालय का भी सीडीओ ने निरीक्षण किया है। मनरेगा, प्रधानमंत्री आवास, सामुदायिक शौचालय सहित अन्य विकास कार्यों की हकीकत नवागत सीडीओ ने परखी है। इस दौरान कहा कि अधिकारी व कर्मचारी समय से खंड विकास कार्यालय पहुंचे। किसानों के समर्थन में समाजवादी पार्टी के भदोही जिला अध्यक्ष विकास यादव के अजमुल्ला चौराहा स्थित आवास पर शनिवार को एक बैठक की गई है। बैठक में 14 दिसंबर दिन सोमवार को जिला मुख्यालय पर किसानों के समर्थन में आंदोलन की रणनीति तय की गई है। बैठक में सपा जिलाध्यक्ष विकास यादव, पूर्व विधायक जाहिद बेग, पूर्व मंत्री रामकिशोर बिंद, जिला मीडिया प्रभारी धर्मेंद्र कुमार मिश्रा सहित सपा के नेता व कार्यकर्ता मौजूद रहे।
विभागीय अधिकारियों की लापरवाही से एक माह से जल निगम का पंप जला पड़ा है। जल निगम का यह पंप सुरियामा क्षेत्र के कुसौड़ा गांव में लगा है। पंप जलने से क्षेत्रवासियों के लिए पानी की किल्लत बढ़ गई है। इस पंप से लगभग एक दर्जन गांव में पेयजलापूर्ति की सप्लाई की जाती है, जिसमें कुसौड़ा, महादेवपुर, एकौनी, खड़गपुर, भटेवरा, झीगटपुर, मल्लेपुर आदि गांव शामिल है, जिससे इन गांव में पेयजलापूर्ति पूरी तरह ठप पड़ी है। कुसौड़ा ग्राम प्रधान संजय श्रीवास्तव ने भी कई बार जल निगम के अधिकारियों से शिकायत की, लेकिन जले हुए पंप को अभी तक सही नहीं कराया गया है। इस बात को लेकर ग्रामीणों में आक्रोश साफ देखा जा रहा है। भदोही जिले के औराई व गोपीगंज में अलग अलग सड़क हादसा हुआ है, जिसमें चार लोग घायल हुए हैं। जहां एक अनुबंधित बस में खराबी आने के कारण अमवा गांव के समीप चालक राजेश कुमार बस को सड़क किनारे खड़ी कर सो गया, जहां पीछे से किसी अज्ञात वाहन ने जबरदस्त टक्कर मार दी, जिससे वह घायल हो गया। इसी तरह घोसिया ब्रिज के पास बाइक की चपेट में आने से फल विक्रेता विनय मौर्य घायल हो गया है। यह बलिया का निवासी है। उसे उपचार के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले गए, जिसकी हालत नाजुक बनी हुई है। किसानों द्वारा दिल्ली में बैठकर यह ऐलान किया गया था कि देश के सभी टोल प्लाजा पर कब्जा कर लें और गाड़ियों को फ्री निकाला जाए। किसानों के इस ऐलान के बाद भदोही जिले में पुलिस मुस्तैद हो गई। जिले के हाईवे लालानगर टोल प्लाजा पर पुलिस मुस्तैद दिखी। टोल प्लाजा पर सीओ ज्ञानपुर भूषण वर्मा सहित औराई व गोपीगंज पुलिस मैफोर्स डटी रही, लेकिन कहीं भी कोई आंदोलनकारी टोल प्लाजा पर नहीं पहुंचा। हालांकि टोल प्लाजा के कुछ दूरी पर सपाई जरूर पहुंचे और वहां धरना प्रदर्शन भी किया है। सपाइयों ने कृषि कानून को वापस लिए जाने की मांग करते हुए जमकर नारेबाजी की है। टोल प्लाजा से थोड़ी दूर पर सपाइयों ने प्रदर्शन कर विरोध जताया है। इस मौके पर सपाइयों ने कहा कि जब तक सरकार बनाए गए कृषि कानूनों को वापस नहीं लेगी, तब तक सपा चुप नहीं बैठेगी। थाना समाधान दिवस पर शनिवार को डीएमएसपी ने फरियादियों की फरियाद सुनी है। गोपीगंज में मौजूद जिलाधिकारी राजेंद्र प्रसाद व पुलिस अधीक्षक राम बदन सिंह ने फरियादियों की समस्याओं को सुनकर उसका समाधान किया है। इसी तरह भदोही जिले के औराई, भदोही, सुरियामा, चौरी, ज्ञानपुर, कोइरौना, आदि थाना व कोतवालियों में थाना दिवस आयोजित किए गए। गोपीगंज थाने पर फरियाद सुनते हुए दोनों अधिकारियों ने कहा कि आए हुए मामलों का शीघ्र निस्तारण करें। साथ ही कुछ मामलों का अधिकारियों ने मौके पर ही निस्तारण किया है। इसी तरह अधिकारियों ने समाधान रजिस्टर को भी चेक किया है। गोपीगंज कोतवाली पर कुल पंद्रह मामले आए थे, जिसमें तीन मामलों का मौके पर ही निस्तारण कर दिया गया। शनिवार को ज्ञानपुर सरपतहा स्थित दीवानी न्यायालय परिसर में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण की ओर से राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया गया। इस लोक अदालत में तीन हजार लोग लाभान्वित हुए हैं। तेरह सौ बाईस मामलों का निस्तारण हुआ है। लोक अदालत का शुभारंभ जिला जज अनिल कुमार ने सरस्वती प्रतिमा पर माल्यार्पण व दीप प्रज्वलित कर किया है। बैंकों के चार सौ सत्ताईस मामले प्रीलिटिगेशन में दो करोड़ बाईस लाख चौसठ हजार दो सौ साठ समझौता राशि तय की गई है। आपको बता दें कि माननीय जिला जज अनिल कुमार द्वारा क्रिमिनल के दो केस का निस्तारण किया गया है। अपर जिला जज प्रथम प्रकाश नाथ श्रीवास्तव ने उन्नीस मामलों का निस्तारण कर तीन लाख पैंतीस हजार अर्थदंड वसूला। प्रधान न्यायाधीश परिवार न्यायालय वाणी रंजन अग्रवाल ने नौ मामले, सीजीएम आशुतोष कुमार द्वितीय ने आपराधिक के एक सौ छियालीस मामले का निस्तारण कर एक लाख इकहत्तर हजार अर्थदंड लगाया। सिविल जज अभिनव यादव ने चार, दीपक नाथ सरस्वती ने दीवानी के इक्कीस, जेएम प्रथम प्रभास त्रिपाठी ने आपराधिक के एक सौ नौ मामले का निस्तारण किया है। भदोही जिले में शनिवार को पांच संक्रमित मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग ने बताया कि डीघ के कटरा की तेईस वर्षीय महिला, बारीपुर का बत्तीस वर्षीय व्यक्ति, चालीस वर्षीय व्यक्ति, शिवपुर का पच्चीस वर्षीय व्यक्ति व औराई के उगापुर का साठ वर्षीय व्यक्ति में संक्रमण के लक्षण मिले हैं। आज तेरह दिसंबर में क्या बताते हैं ज्ञानी पंडित जी, आइए बताते हैं हम आपको। आज तेरह दिसंबर उन्नीस सौ इक्कीस में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय उद्घाटन प्रिंस ऑफ वेल्स ने किया था। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी कुछ अहम खबरों के साथ मुलाकात। अब नसीर कुरैशी को दीजिए इजाजत। नमस्कार, आदाब।